हेलो एबरीबडी तोड़े वी विल डिस्कास दे रेस्पिरेटरी सिस्टम औफ प्राउन प्राउन में श्वसन तंत्र किस प्रकास से श्वसन होता है इसका डिस्कशन करेंगे प्राउन में रेस्पिरेटरी सिस्टम रेस्पिरेशन तीन प्रकार से होता है ब्रिंक्यो शेग कीि लाइनिंग गारा को एपिपोडाइटस द्वारा एपिपोडाइटस तीन जोडहों होते हैं और प्रति-एक अगलो गिसी प्रकार के हैं पोडोप्राइंक, आर्थोप्राइंक, प्लिूरोप्राइंक, पोडोप्राइंक जो कि किसी भी अपेंडिश के कॉक्सा पर जुड़ा होता है, यहां पर यह फर्स्ट मैग्जलिपीड के कॉक्सा पर जुड़ा है, आर्थोप्राइंक दो जोड़ी होते हैं, जो कि लूगिलम्ड पर अटाश्ट ही पांच जोडी फुरो ब्रंग प्ल्यूर्यूर राव्ण के फैक प्ल्यूर outta होते में प्लेट 14 पर जाता है उसपर जूड़ी होते हैं यह पांच जोड़ी और यह पांचों वाकिंग लेट्स के प्लूरो पर कपे अब सबसे पहले आता है इश्ले लेक्चर में आपको बताया था कि प्राउन में सिफैलो थोरैक्स यानि कि शिरोवक्ष में काइटन का बनावा कवाच होता है जिसको की कारपेस कहते हैं गया यह जो लेटरल साइट पर जो है दोनो साइट पर फ्री होता है और ग जिल्ज को कवर करे रहता है इसको गिल्ण कवर भी कहते हैं यह जो लेखल साइट का जो पार्ट है करपेज़ को इसको ब्रेंख Franc rodzoy का है तो सबसे पहला respiratory organs जो सबसे पहला to Cry of the llamation निंग करें इस भी तर के पतली सब्सक्राइब द लाइनिंग अधिक है तिन वोल्ड है और इसमें गास एक्स्चेंज यानि की ऑक्सटेन और काफी अच्छे से होता है रेस्परीटरी सर्फिस का काम करता है वाटर जो करेंट रेस्परीटरी करेंट है वो कारपेस में या गिल का जो चेम्बर है उसमें पुस्टीर साइट से एंटर होकर और एंटीर साइट से बहार आता है एंटीर एंट से बहार निकलता है और पुस्टीर एंट से एंटर होगा तो इस प्रकार से जो है रेस्पिरेटरी करन्ट वाटर का बनता है now come the epipodites epipodites जैसे कि आपको बताया था कि तीन मैग्स लिपीज, तीनों मैग्स लिपीज पे जो है एक छोटी पती नुमा प्रवर्द के रूप में ये thin-walled well-vascularized tissues होते हैं इनमें भी gas exchange होता है तो तीनों first, second, third मैग्स लिपीज में ये epipodites पाई जाते हैं इनको primitive gills भी कहते हैं now come the true gills true gills ये 8 चोड़ी हैं इनको discuss काने से पहले मैं बताना चाहूंगी branchial formula of paleomon branchial formula of paleomon में अलग-अलग प्रकार के कौन से gills हैं और किन appendages में पाई जाते हैं इस प्रकार का ये चार्ट होता है तो सबसे पहले epipodite जैसे कि अभी बताया तीन जोड़ी epipodites primitive gills और ये first, second and third मैग्स लिपीज पे होते हैं then comes podobrank के वल एक जोड़ी है जो की second मैग्स लिपीज पे होता है then comes the arthrobranks arthrobranks are two pairs दो जोड़ी जो की third मैग्स लिपीज पे जोड़े होते हैं फिर आते हैं पाँच जोड़ी plurobranks जो की first walking leg से लेकर और fifth walking leg तर होते हैं तो टोटल ग्यारा जोड़ी गिल्स पाई जाती हैं पहले हैं now come the true gills true gills जो की 8 जोड़ी हैं यह इस प्रकार से नजर आती हैं सबसे पहले है यह पोड़ोब्रेंग और आर्थर ब्रैँक्स आर्थरब्रैक्स दो जोड़ी हैं दो नजर नहीं आती एक दूसरे को और लाप करती इस वचे से और फिर पांच plurobranks यह plurobranks जैसे कि आप देख रहे हैं एंटिर एंड्स से लेके पुस्टीर मुस्ट गिल तक साइज आकार जो है वह बढ़ता चला जाता है इनकी शेप क्रिसेंटिक टैप का शेप है और यह फाइलोब्रैंक्स कहलाते हैं philobranks यानि की पृतिय गिल में एक गिल एक्सइस या गिल अक्ष होता है। और दो पंक्तियों में जो है गिल प्लेट्स पहीजाती है। पृतिय गिल प्लेट्स स्क्वेर शेप की होती है। यह जो फाइलो ब्रैंक्स हैं इनका इन गे थोरेक्स की वॉल पर एक गिल रूट द्वारा जोड़ी होती है इस गिल रूट से ब्लट सप्लाई होती है गिल पर किस प्रकाश है और यह ब्लट सप्लाई गिल में आप देख रहे हैं कि दो ब्लट वैसल जो है गिल रूट में पर जाती है एक है आफ्रेंट ब्रेंट चैनल से ब्लड पहुँचता है गिल में और दूसरी है इफ्रेंट ब्रेंट चैनल जिसे कि ऑक्सिजन युक्त ब्लड जो है वो गिल से बाहर आता है और पूरी बॉडी को सप्लाइब आता है अब आता है प्रतिये गिल प्लेट में किस प्रकार की सर्कुलेशन नजर आती हैं तीन लॉंगिट्यूडनल गिल चैनल्स पाई जाती है जिसमें की एक जोड़ी लेटरल लॉंगिट्यूडनल चैनल और तीसरी जो है वो होती है मीडियन लॉंगिट्यूडनल चैनल्स दोनों ओर की लेटरल चैनल्स जो है एक ट्रांसवर्स ब्लड वैसल द्वारा जोड़ी होती है और इसी प्रकार से प्रतिय गिल प्लेट में अपनी और का जो लेटरल चैनल है वो मीडियन चैनल से एक मार्जिनल चैनल द्वारा जुड़ा होता है तो इस प्रकार से पूरा ब्लट सर्कुलेशन नजर आ रहा है गिल में श्वसन के लिए जो मैक्जिला का स्काफोगनेथाइट है उसमें स्पंदन होता है और उसके स्पंदन से गिल प्रवाह बनता है जैसे कि आपको बताया वाटर करंट जो है गिल चेम्बर में पुस्टीर के आपके अंटेरेंट से जिंभा इस इंटरल सुस्थन से आपको फोगह यूह गहां घुमाते प्हुलेशन प्रवाटर में से ऑक्षिजन एबसॉप के लिया चारिए इन मृटिशन ऑर और घ्षण से क्षोगन क्राम से सालीम इस प्रकार से श्वसन की क्रियार York में होताrez कि डिश्ट्र इस प्राउन में एकस्कृइशन एक जोड़ी एकस्कृइट्री और गरंज द्वारह होता है जिनको कहते हैं एंटेनरी ग्लैंट्स या ग्रीन ग्लैंट बूब और इंटेनरी ग्लैंट्स इसलिए कहा जाता है कि ये दोनों जो हैं एंटेनेरी ग्लाइंड एंटेना के बेसिस में पाई जाता है और ये एक एक छिद्र द्वारा खुलते हैं रीनल पोर्स ये भी एंटेना के बेसिस पे पाई जाते हैं प्रतिये ग्रीन ग्लाइंड तीन पार्ट्स का बना होता है एंड सेक बाहर की ओर पाई जाता है लेबरिंथ उसमें खुलता है और भीतर की ओर है ब्लाडर जोकि रीनल पोर्स द्वारा बाहर खुलता है प्रतियेक ब्लैडर एक-एक glandular duct द्वारा सिफाइलो थोरेक्स में एक renal sac से जोड़ता है दोनों later ducts आपस में भी एक transverse duct या transverse connective द्वारा जोड़ता है अब ये green gland किस प्रकार से कार्य करता है green gland में जो end sac है इसके मध्य में होता है blood lacuna यानि कि blood sinus इसके चारों और जो excretory cells होती है जो radial septa बनाती है ये excretory cells blood में से excretory पदार्थ यानि कि उच्छी पदार्थ अलग करती है यानि कि filtration होता है उसके बाद ये excretory products पहुंचते हैं tribules में या excretory tribules में excretory tribules में selective reabsorption होता है selective reabsorption यानि कि जो useful products है वो वापिस और फिर उसके बाद excretory products collect होते हैं प्लाड़ा में में अमोनिया और कुछ भाग में अर यूरिक एसेड और ताइम टॉ टाइम लीनल पोस द्वारा बाहर त्याग दें जाता है